कि आपका स्वागत है तो आज कि इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि फ्रेंड्स यहां पर जीतने भी एड़ेड इस्कूल्स थें वो जो है आपका किसी कारण वस्ट जो है आपका रद करने का जो यह है यह जो है जारकन कौवर्मेंट ने इनका यह कर दिया गया था जितने भी स्कूल्स है एड़ेड इस्कूल वो फिर से निविक्ति होगी और वो असिस्टेंट टीचर के जगह पे आप आप अचारी का चायन होगा ठीक है तो यह जो आपका फ्रेंड्स जो है जी एल परतामिक विद्दालय उदेपूर्थ जो डोड़मा परकंड तौरपा से निकल के आई थी तो यह जो है यहां पर जी एल परतामिक विद्दालय उदेपूर्थ उडपा से 27 अगस्त को हिंदूस्तान समचार प्रत्र में विसका विग्यापन परकासित की गई थी जारकंड सरकार दो कि अना कि विद्दालय वर्ग में एक से पांच तक यहां पर अच्छ एक सी चक्स है टीटी सी टीचर एने टीची टीचर शर्णिंग को स्टीय लेट सहाएक अचारी कि यह सकता होगी यह दिखिया अब यहां पर आप यह है आपका फ्रेंड्स अचारी पर दिका जो है अब जो है अचारी पर यहां पर यह होगा तो इसका जो ग्रेड पर है लेवल फूर और इसका जो ग्रेड पर है 52-20जार एक ब्याए 24 सोगा पहले चो पहले 42 सोगा था तो फिर बाद में इसको कम कर दिया गया उस इसलिए यह जितने भी वेकेंसी है सब को राद किया जा रहा है ठीक है तो विद्धाल्य परबन समयति के द्वारा यह जो है 3 सितंबर को 22 में बेठक के लिए निर्ने नुसार आविधन के जमा करने के अंतिम्तिती अब इसको फीर से आपको आधार पर किया जाएगा और इसके लिए नो निस सितम्बर को मूल परमान पत्रक से बिद्धाले मुबस्तित होंगे और पूर में लिए गया आधन यथावत रहेंगे जो भी आपको पूर में आधन दिये हैं उनके लिए देने के जो रद नहीं है और जिनको देना है वो फिर से आधन कर सकते हैं तो यह था जी एल प्रथामिक विद्धाले उदेपूर का और एक वेकेंसी इधर और ठीक है कार्याल है SPG मिशन प्रथामिक विद्धाले बरगड़ी मांडर में यह जो वेकेंसी निकली थी इसको भी क्या रद किया जाता है 30 अगस्त को इसको लिए की गई थी तो उसे क्या करना है 20 अगस्त को परभात कबाद समाचर पत्र प्रकासित को फिर से रद किया जाता है इसके लिए नए सिरिस है यहाँ पर बिग्यापन आए बिग्यापन प्रकासित किया जाएगा ठीक है तो यह दो आपका अपडेट थ है मिलते हैं नग्स वोडियो में तक तक लिब कर तो करेंग है कि अ कि अ